हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है हमारे चैनल Explain Hindi में। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब करें। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक्ट्राऔडनरी ऑटरनी वू की एट एपिसोड को। सीरियल की स्टार्टिंग में हमें अटर्नी वू दिखाई जाती है जो अपने दोस्त डोंग के घर पर होती है। तभी डोंग आकर अटर्नी वू से पूछने लगती है, क्या तुमने अपने पापा से फाइट की है? तो अटर्नी वू कहती है, हाँ मैंने फाइट की है। वो रीजन पूछती तो अटर्नी वू कहती कि अब मैं बड़ी हो चुकी हूँ और मैं अलग रहना चाहती हूँ। इसके बाद अटर्नी वू हानबाडा लॉ फॉर्म में जाती है, जहां पर लोग आपस में अटर्नी वू को देखकर बातें कर रहे होते हैं कि ये सीईओ के कनेक्शन की वजह से हानबाडा लॉ फॉर्म में आई है। ये सारी बातें वो लोग आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं। फिर हमें म्यूजिक का दिखाया जाता है जो हानबाडा लॉ फॉर्म के आर्टिकल में देखता है किसी ने लिखा होता है कि अटर्नी वू सीईओ की कनेक्शन की वजह से यहाँ पर आई है, उनका खुद का कोई टैलेंट नहीं है। चोइसु भी ये आर्टिकल अपने फोन में पढ़ रही होती, तभी वहाँ पर मिनवू आ जाता है। तो चोइसु उससे कहने लगती है गुस्से में, तुमने अटर्नी वू के बारे में सुना है, किसी ने आर्टिकल लिखा है। यहाँ पर चोइसु समझ जाती ये काम मिनवू का है। इसके बाद चोइसु अटर्नी वू के पास जाकर उसे फोन में वही आर्टिकल दिखाती जहाँ पर वो कहती कि मुझे लगता है ये मिनवू ने लिखा है। तो अटर्नी वो कहने लगती कि उसने सही लिखा है और मैं सच में सीईओ की कनेक्शन की वजह से आई हूँ, नहीं तो कोई ऑटिस्टिक को वकील नहीं रखता। ये सुनने के बाद चोइसु गुस्सा करने लगती और कहती तुम काफी टैलेंटेड हो। ये बोलकर वो चिल्लाने लगती और सभी को सुनाने लगती कि ये बहुत टैलेंटेड है। फिर वो अटर्नी वू से कहती अगर दोबारा मिनवू तुमसे इस तरह की बात करे तो तुम्हें एक पंच मारना चाहिए उसके हेड पर और उसके स्टमक पर। अगले सीन में सोडिक गाँव के साइट वेरिफिकेशन का दिखाया जाता है, जहां पर हम देखते हैं हानबाडा लॉ फॉर्म के लोग पहुंच जाते हैं और बारिश बहुत हो रही होती तो सबने अपना अपना अलग अलग अम्ब्रेला रखा था। तभी वहां पर टेसान ग्रुप के लोग आ जाते जिन्होंने टेसान ग्रुप के अम्ब्रेला लिए होते। तभी मिनसुक कहता है कि हमें भी प्रोफेशनल दिखाना चाहिए और हानबाडा लॉ फॉर्म का अम्ब्रेला यूज करना चाहिए। तो जुन्हो उन लोगों को हानबाडा लॉ फॉर्म का अम्ब्रेला निकाल के देता है, जहां पर सभी लोग काफी रंगबाजी के साथ एक ही कलर का अम्ब्रेला लगाते हैं। फिर साइट वेरिफिकेशन के लिए वहां पर जज भी आ जाते हैं, जहां पर हानबाडा लॉ फॉर्म के लोग उनको इम्प्रेस करने के लिए कोशिश करते, लेकिन उन्होंने खुद पहले से एक अम्ब्रेला रखा था, जिस पर अटर्नी वू की नजर पड़ती और वो देखती कि बोटल नोज डॉल्फिन उस पर बनी होती है। फिर साइट वेरिफिकेशन के लिए दोनों अपोजिट पार्टी से जज डाटा मांगते तो टेसाल ग्रुप के लोग उन्हें डाटा देते हुए कहते हैं कि सुडुक गांव के लोग कंपनसेशन के लिए तैयार हो चुके हैं, जहां पर वो बताते हैं कि आधे से ज्यादा गांव कंपनसेशन के लिए तैयार हो गए। ये सुनने के बाद म्यूनसुक के क्लाइंट बहुत ज्यादा ही खामोश हो जाता है क्योंकि उसके अपने लोग ही कंपनसेशन के लिए तैयार हो गए थे।
वो अपने लोगों पर गुस्सा करने लगते हैं। तभी एक दूसरा आदमी उनका आता और उनको देखते ही भाग जाता है क्योंकि वो कंपनसेशन के लिए तैयार हो चुका था। फिर टेसाल ग्रुप की सीईओ सोमी जज से कहने लगती, यहाँ पर ज्यादातर लोग कंपनसेशन के लिए तैयार हो चुके हैं। तो मिनसुक उन्हें रोकते हुए कहता है कि अभी आधे गांव ने कंपनसेशन के लिए तैयार नहीं है और हमें उनके बारे में सोचना चाहिए। फिर जज दोनों टीम को मौका देते हुए कहते हैं कि दोनों लोगों को गांव वालों की राय जाननी होगी, कौन कितना कंपनसेशन के लिए तैयार होता है और कौन साइड रोकने के लिए तैयार होता है। जिसके ज्यादा वोट होंगे उसी हिसाब से फैसला होगा। फिर हम देखते हैं जज हैकबेरी ट्री के पास जाते हैं। सभी लोग पेड़ के पास पहुंच जाते हैं तो मिनसू का क्लाइंट अपने दोस्त से वायलिन बजाने के लिए कहता है तो जज उन्हें रोकते हैं, जहां पर मिनसू का क्लाइंट बताता है कि हमारे खेतों से ये रोड निकल ले और वो उन्हें रेड फ्लैग दिखाता है। फिर जज उन लोगों से कहते हैं कि तुम्हें सारी जानकारी लेने के बाद वोटिंग करानी चाहिए गांव वालों से, वो क्या चाहते हैं। और ये बोलकर वो वहां से चले जाते हैं। फिर म्यूजिक की टीम अंदर बैठ के सोच रही होती, तभी वहां पर जुन्हो आता और कहता है कि टेसाल ग्रुप के कुछ पार्ट टाइमर आए हैं और वो सिग्नेचर करा रहे हैं। सभी लोग भागते हुए बाहर जाते हैं, जहां पर वो देखते हैं कि टेसान ग्रुप के पार्ट टाइमर सभी गांव वालों के पास जाकर कंपनसेशन का ऑफर दे रहे हैं। तो मिनसुक भी अपनी टीम को गांव वालों को रोकने के लिए कहता है, जहां पर सभी लोग भागकर गांव वालों के पास जाने लगते, लेकिन गांव वाले उनकी बातों से राजी नहीं होते और वो कंपनसेशन के लिए तैयार हो रहे थे। जहां पर हानबाड़ा लॉ फॉर्म के लोग काफी उदास होते हैं क्योंकि गांव वाले उनकी बातें नहीं सुन रहे थे और कंपनसेशन के लिए तैयार हो रहे थे। फिर सभी लोग उदास होकर म्यूजिक के पास जाकर बताते कि गांव वाले उनकी बातें नहीं सुनने और कंपनसेशन के लिए तैयार हो रहे हैं। तभी म्यूजिक उन्हें गांव की मदर टेरेसा के पास लेकर जाता और कहता है वो जितने लोगों की सेवा करती उनके सिग्नेचर हमारे लिए काफी होंगे और उनके सिग्नेचर से भी हमें कोई फायदा मिलेगा। फिर सभी लोग वहां पर पहुंच जाते हैं, लेकिन गांव के बुजुर्ग उनके ऊपर सिग्नेचर नहीं करते हैं। जिसके बाद मदर टेरेसा उनको काफी समझाती और वो कहते हैं कि पहले इन लोगों को हमारे लिए सॉन्ग प्ले करना होगा, जहां पर म्यूजिक की सारी टीम उनके लिए सॉन्ग प्ले करती है और उनको इम्प्रेस करने की कोशिश करने लगती, जहां पर इम्प्रेस होने के बाद वो लोग फॉर्म में साइन करने लगते हैं। वहां से निकलने के बाद अटर्नी वो पेड़ के पास जाती क्योंकि वो अपना बैग भूल जाती। तभी वहां पर सीओ सोमी आकर उसे उसका बैग देती हैं। सीओ सोमी अटर्नी वू से बातें करते हुए टेसाल ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए उसे प्रपोजल देती हैं, लेकिन अटर्नी वो कुछ नहीं बोल रही होती और वो चुपचाप उनकी बातें सुन नहीं होती। तभी मिनवू उधर से गुजर रहा होता और उन दोनों को साथ देख लेता है। जब वो नीचे आती तो मिनवू उससे अचानक से पूछने लगता है, जिस वजह से अटर्नी वू डर जाती है। मिनवू अटर्नी वू से कहता है क्या तुम उसकी टीम में ज्वाइन हो रही, जिसके बाद अटर्नी वू उसे मारने की कोशिश करने लगती और कहती अगर दोबारा तुमने मेरे बारे में कोई आर्टिकल लिखा तो मैं तुम्हें पंच करूंगी। वो मिनवू को काफी फनी वे में डराती, जिसके बाद मिनवू भी गुस्सा हो जाता है। फिर अटर्नी वू अपने घर जाती सामान लेने के लिए।
अटर्नी वू के फादर उसे रोकने की कोशिश करते तो अटर्नी वू कहती कि वो आपकी मदद नहीं लेगी। मैं हानबाडा लॉ फॉर्म को छोड़ रही और मैं टेसार ग्रुप को ज्वाइन करी। सीईओ ने मुझे ऑफर दिया। ये सुनने के बाद अटर्नी वू के पापा शॉक्ड हो जाते और उससे कहते, तुम ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि वो तुम्हारी मॉम है। लेकिन अटर्नी वो फिर भी वहाँ से जाने लगती, तभी उसका पैर स्लिप हो जाता है और वो गिर जाती है। जब उसे होश आता है तो वो खुद को हॉस्पिटल में पाती, जहाँ पर उसके फादर बताते हैं कि मैं और तुम्हारी माँ सभी लोग एक ही कॉलेज में पढ़ाई करते थे, हम दोनों को प्यार हो गया। बाद में मुझे पता चला कि वो टेसार ग्रुप की फाउंडेशन की बेटी है और मैं एक किसान का बेटा था। तभी तुम्हारी माँ प्रेग्नेंट हो चुकी थी और उन्हें ये बेबी नहीं चाहिए था, लेकिन मैंने उनसे कहा कि अगर वो बेबी मुझे दे देती तो मैं उनकी जिंदगी से निकल जाऊंगा और कभी तुम्हें कॉलेज में शक्ल नहीं दिखाऊंगा। जिसके कुछ सालों बाद तुम्हारी माँ विदेश चली जाती। फिर उन्होंने एक बेबी को मेरे पास भेजा जो तुम थी। और वो अटर्नी वो को समझाते हुए कहते कि हर चीज के पीछे एक राजनीति होती है। अपनी पापा की राजनीति वाली बातें सुनने के बाद अटर्नी वो के दिमाग में एक आइडिया आता और वो सिविल इंजीनियर की बातें सोचने लगती है। जहां सिविल इंजीनियर ने कहा था ये कंस्ट्रक्शन को मैं पहले से जानता, इसके लिए 2016 में ऑफर आया था। फिर उसे याद आता है कि 2016 में नेचुरल मॉन्यूमेंट के लिए उस पेड़ को भी डिजाइन करने से मना कर दिया गया था। फिर वो रात के तीन बजे म्यूसुक को फोन करके कहती है कि हर चीज के पीछे राजनीति होती है और नेचुरल मॉन्यूमेंट भी नहीं बना क्योंकि इसके पीछे भी राजनीति थी। उसकी बातें सुनने के बाद म्यूजिक उससे कहता है कि तुम रात के तीन बजे फोन करी, हम लोग सुबह बात करते हैं। फिर मॉर्निंग में हम देखते हैं म्यूजिक जुन्हो के पास म्यूजिक के क्लाइंट के पास जाकर पूछती कि वो वायलिन वाला आदमी कहाँ है, जहाँ पर वो बताता है कि वो प्रोफेशनल ऑफिस में काम करता है। ये सुनने के बाद वो दोनों काफी हैरान होते हैं। फिर वो दोनों वायलिन वाले आदमी के पास जाकर नेचुरल मेजरमेंट के बारे में पूछने लगते हैं कि 2016 में ये साइन क्यों नहीं हुआ, जहां पर वो उनसे कहते हैं कि वो थोड़ी देर बाद आएगा। और फिर हम देखते हैं जुन्हो अटर्नी वो बातें करने लगते हैं तो जुन्हो उससे पूछता है कि उस दिन तुम क्यों भाग गई थी, तो अटर्नी वो कहती मैंने बिना छुए तुम्हें महसूस किया कि मेरी धड़कनें काफी तेज हो गई थी, इसीलिए मैं भाग गई थी। तभी उसकी नजर पड़ती तभी अटर्नी वो देखती है कि वो वायलिन वाला आदमी भाग रहा है और वो जुन्हो को बताती। वो लोग उसका पीछा करना शुरू कर देते हैं, जहां पर वो काफी भागता है लेकिन आखिर में जुन्हो उसको पकड़ लेता है। फिर वो लोग उससे पूछते हैं कि नेचुरल अम्यूजमेंट के लिए वो पेड़ क्यों नहीं सिलेक्ट हुआ। वो बताता है कि मेरे दोस्त ने सिलेक्ट करने से मना किया था क्योंकि मुझे पहले से ही पता था सबवे लाइन आने वाली है सुडुक गांव से। तभी अटर्नी वो की उसके अम्ब्रेले पे नजर पड़ती जिसमें डॉल्फिन वाला लोगो बना होता है, तो वो उससे पूछती है ये अम्ब्रेला तुम्हें कहाँ से मिला, तो वो उसे बताता है ये क्यानपुर कंस्ट्रक्शन का लोगो है, मैं मॉडल हाउस को देखने गया था इसीलिए उन्होंने मुझे एक दे दिया था। फिर अगला सीन हमें कोर्ट रूम का दिखाया जाता है जहां पर ज्यादा वोटिंग होने की वजह से जज टेसान ग्रुप के हक में फैसला करता है।
तभी वहाँ पर म्यूजिक कोर्ट को चैलेंज देने के लिए एक फाइल दायर करता है और कहता है जब तक हमारी चुनौती को एक्सेप्ट नहीं किया जाता तो प्लीज इस प्रोसीजर को सस्पेंड कर दिया जाए। तो जज उससे कहते हैं क्या तुम समय खरीदने की कोशिश कर रहे हो, तुम्हारा क्लेम डिसमिस कर दिया गया है। जज उससे पूछते हैं तुम किस रीजन से अदालत को चुनौती दे रहे हो? तो म्यूजिक कहता है आपको वो अम्ब्रेला याद है जो आप साइट वेरिफिकेशन पर लेकर आए थे? उस अम्ब्रेले में क्योंगपो कंस्ट्रक्शन का लोगो है। क्योंगपो ओशन पार्क अपार्टमेंट के लिए मॉडल हाउस को ये विजिटर को दिया करते हैं, जिसे ह्यूमंस के लिए नियोजित शहर में क्योनपो निर्माण द्वारा बनाने की योजना है। अपोजिट निर्माण कह रहा है कि मैं ह्यूमंस के अपार्टमेंट खरीदने के लिए हाउस गया था। तो जज उससे कहते हैं मुझे नहीं पता ये अम्ब्रेला मेरे हाथों में कैसे आया। तो क्यूनसुक बताता है कि इस अम्ब्रेला का मतलब होता है कि आप अपार्टमेंट खरीदने में इंटरेस्टेड हैं और उन्हें पूरी जानकारी देते हुए कहता है नेचुरल म्यूजमेंट के लिए उसे पेड़ को डिसाइड नहीं किया गया क्योंकि 2017 में काम नहीं 2016 में तय कर लिया गया था कि वहां से रोड बनाई जाएगी। और हैकबेरी पेड़ को इसलिए नेचुरल अम्यूजमेंट में सिलेक्ट नहीं किया गया क्योंकि वहां से पहले तय हो गया था कि लाइन बनाई जाएगी। जिसके बाद जज भी काफी शॉक्ड हो जाते हैं और अपोजिट टीम के क्लेम को डिसमिस कर देते हैं। फैसला आने के बाद अटर्नी वो अपनी माँ की तरफ देखती है। फिर हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ सीईओ सोमी बैठी होती, वहाँ पर अटर्नी वो जाती है। फिर वो सीईओ को अपना पूरा नाम बताती, जहाँ पर सीईओ उससे कहती ये कुछ सिमिलर सा है। तो अटर्नी वो सीईओ को बताती है कि मैं आपकी लड़की हूँ लेकिन मैं हमेशा अपने पापा की साइड रहूंगी। ये सुनते ही सीईओ को रोना आ जाता है जो काफी इमोशनल होता है और अटर्नी वो की भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर वो उनसे कहती मैंने टेसाल ग्रुप में आने का फैसला किया था लेकिन मैं अब नहीं आऊंगी। ये बोलकर वहां से चली जाती है। फिर हमें हैकबेरी पेड़ का दिखाया जाता है जो नेचुरल म्यूजमेंट के लिए सिलेक्ट कर लिया जाता है। अब वहां से कोई सबवे लाइन नहीं बन सकती क्योंकि हैकबेरी पेड़ को नेचुरल म्यूजमेंट के लिए सिलेक्ट किया गया था और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।